चलिए, लेखांकन समीकरण के बारे में हम बात कर रहे हैं, 11th Accountancy में जो चिप्टन हमारा चल रहा है वो है लेखांकन समीकरण लेखांकन समीकरण में सबसे महतुपूर्ण बात है लेखांकन समीकरण कौन सा संपत्या बराबर दाई तो प्लस पुझी और उससे भी महतुपूर्ण बात है कि हमें संपत्यों के बारे में मालूम हों कि संपत्या कौन से होती है दाई तो कौन से होते हैं और पुझी कौन से पुझी किसे गहते हैं, यह तीनों चीज है दी हमें clear है तो हम समीकरण आसानी से बना सकते हैं, पिछली दो क्लासेंस में हमने संपत्तिया लाई तो कुझी के बारे में जाना, फिर हमने कल की क्लास में लेखांकाल समीकरण किस प्रकार से prepare किया जाता है, उसके बारे में हमने स तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास आज की लेखांकन समीकरण किस प्रकार से बनाए जाएगा वो देख लेते हैं कल हमने करीम आठ कोस्चन किये थे आज मैं आपको उसके आगे के कोस्चन कराने वाला हूं और यह कोस्चन नंबर है नाइन ठीक है आप लोग भी पेन और कॉपी लेकर के बैठा करिए स्केल लेकर के बैठा करिए जैसे जैसे हम साथ में करेंगे वैसे आपकी भी प्रेक्टिस होती जाएगी निम्न से लेखांकन समीकरण तयार किजी हमें accounting equation तयार करना है लेखांकन समीकरण तयार करना है नमबर वन है व्यापार प्रारंब किया रोकड दो लाक रुपे और माल 25,000 रुपे एक व्यापारी ने अपना व्यापार प्रारंब किया, रोकड उसने 2,00,00 रुपे लगई और माल लेकर आया 25,00 रुपे आप लोगों को पहले सही मालूम है कि यदि कोई व्यापारी व्यापार को प्रारंब करने के लिए रोकड और माल लेकर आता है तो वो दोनों उसकी पूझी कही जाती है इसका मतलब रोकड भी एक संपत्ती है माल भी संपत्ती है ये दोनों संपत्ती होगा और दोनों को जोड देंगे तो क्या हो जाएगा पूझी हो जाएगा ठीक है? दूसरी बात 10,000 रुपे लागत का माल रोकडी बेचा 15,000 रुपे में उसके पास जो माल था 25,000 रुपे का माल था उसमें से उसने 10,000 रुपे लागत का माल बेज दिया लेकिन 10,000 का माल कितने में बेचा? उसने 15,000 रुपे में बेचा अच्छी बात है 10,000 का माल 15,000 में बेचा 5,000 का profit हुआ उससे उसकी फुझी बढ़ जाएगी तीसरी बात उधार furniture क्रय किया 20,000 रुपे का furniture तो क्रय किया furniture एक संपत्ति होती है आप लोगों को मालूम है तो एक संपत्ति बढ़ जाएगी furniture वाली और अब furniture में हम दुकान पे furniture खरीदने जाएंगे तो furniture खरीदओगे तो पैसा तो देना पड़ेगा ना लेकिन यहाँ पर उसने कैसा खरीदा उधार उधार खरीदा इसका मतलब उसका दाई तो बढ़ जाएगा दाई तो मतलब cuánt लेंदार बढ़ जाएंगे तो संपत्ति तरफ फर्मीचर बढ़ेगा और दाई तो साइड में लेंदार बढ़ेगा ठीक है अब इसी आधाय पर हम लेखांकन समीकरण बनाते हैं आप लोग भी फटाफट लाएने खीचिए और मैं जैसे बना रहा हूँ वैसे ही आप लोगों को भी बनाना है ठीक है चल सबसे पहले आएगा विवर्ण सबसे पहले हम लिखेंगे विवर्ण विवर्ण के बाद में आएगा हमारा एक कॉलम रहेगा लेखांकन समीकरण लिखने का यह हम लिख देते हैं लेखांकन समीकरण ठीक है यह रहेगा विवर्ण यहां हम समीकरण लिखेंगे पहले वाले कॉलम में समपत्या बराबर जाइक प्लस ठीक है यह समीकरण लिख दिया हमने नमबर एक पर रोकड और माल से व्यापार प्रारंब किया अब रोकड और माल दोनों क्या है दोनों सम्पत्य हैं रोकड और माल दोनों सम्पत्य होती है रोकड कितने की है दो लाक रुपई की रोकड है और माल कितने का है 25,000 का और यह दोनों किस रूप में आया व्यापार में यह दोनों आया पुंजी के रूप में आया तो यहां पर लिखेंगे हम पुंजी इसने रूपए क्या ही पुंजी जीरो प्लस दो लाक पच्चिस हजार ठीक है रोकड दो लाक यह भी संपत्य है माल भी संपत्य होता है दोनों संपत्य कि साइड में लिखा हमने 25 हो गया और एंग इस रूप में आया व्यापार में दो लाक पच्चिस हजार पुंजी की রूप में आया तो बराबर की यह दार भी माल बेचा कि 10,000 की लागत का माल 15,000 रुपे में नंगती बेचा उसको कितना पैसा मिल रहा है तो 15,000 रुपे नंगत मिल रहा है और माल कितने का गया बेचा मत्लब उसके पास से माल सटॉक कम हो जाएगा 10,000 का माल कम हो गया तो ये तो भी या गड़बड हो रही है 10,000 का माल कम हो रहा है और 15,000 रुपे आ रहे हैं तो 5,000 रुपे का क्या हुआ? प्रॉफिट हुआ मतब 5,000 रुपे से उसकी कैपिटल बढ़ जाएगी तभी तो सही होगा ये हो जाएगा हमारा नया समीकरण नया समीकरण दोनों साइड में बराबर बराबर होना चाहिए तराजू के दोनों पलड़े बराबर आना चाहिए तो केस कितना हो गया? 2,15,000 का केस हो गया माल कितना बचा उसके पास? 25 में से 10,000 का माल बेच दिया 15,000 का माल बचा दाई तो अभी कुछ नहीं उसके पास और उसकी कैपिटल हो गई 2,25,000 तो पहले थी और 5,000 का भी प्रॉफिट हो गया तो उसकी कैपिटल हो गई 2,30,000 अब दोनों साइड में मिला लो भई कि 2,30,000 यह दि बराबर के इदर है तो बराबर के इदर भी 2,30,000 होना चाहिए 2,15 और पंदरा 2,30,000 बराबर होगे हमारा नया समिकरण तीसरा पॉइंट क्या है उधार फर्नीचर क्रै कि आप भी सजार का चलिए तीसरा पॉइंट लिखा फर्नीचर उधार क्रै इतना सौर्ट में लिख सके लिखतेगे फर्नीचर उधार क्रै फर्नीचर खरीदा चाहे नगत खरीदो चाहे उधार खरीदो व्यापार में संपत्ति के रूप में आएगा मतलब एक संपत्ति इहाँ पर बढ़ जाएगी और किस नाम से बढ़ेगी फर्नीचर के नाम से उपर से यहां तक हम नीचे तक 0000 लाएँगे कितने का फर्नीचर खरीदा वह साब 20,000 का उसने खरीदा 20,000 का फर्नीचर आ गया ठीक है उधार खरीदा है तो कैस तो जाएगा नि क्यूंकि उधार खरीदा है तो उसके पास से पैसा गया नहीं माल पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ा अब उधार खरीदा है तो सिदी सी बात है कि उसके लेंदार बढ़ जाएंगे दाई तो बढ़ गया मतलब लेंदार बढ़ गए तो लेंदार कितने के बढ़ गए, 20,000 रुपे के लेंदार बढ़ गए, कुझी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, बन गया हमारा नया समीकरण, नया समीकरण, दिखो, निव इक्वेशन या नया समीकरण, 2,15,000 कैसे उसके पास, 15,000 रुपे का माल है, 20,000 रुपे का फरनीचर है, ठीक है, और इदर 20,000 रुपे के लेंदार है, और 2,30,000 रुपे की पुंजी है, टोटल यदि जोड़ोगे, तो ये आपका होना चाहिए, इतना है, 2,50,000 रुपे का फरनीचर है, और ऐसे ही यदि इसको जोड़ोगे, तो ये भी आपका होना चाहिए, 2,50,000, तो दो पंदर और पंदर दो तीस, और बीस, 2,50,000, बराबर हो गया, बराबर मामला बेट गय ठीक है, ये हो गया हमारा लेखांतन समीकरन या अकाउंटिंग एक्वेशन कम्प्लेट हो गया, बताइए कहा समझ में नहीं आया, बहुत ही इजी है, step by step हमें चलना पड़ेगा, आप इसको अपने जीवन से जोड़िए, व्याहर से जोड़िए, कि आप खुद एक करना है, ठीक है, समझ में आया हो तो ओके लिखिए, समझ में आ गया हो तो ओके लिखिए, और नहीं समझ में आया हो तो पूछी लिखिए, क्या समझ में नहीं आया, और याति समझ में आ गया हो, तो ओके लिखिए, बताईए चलिए दो कई जवाब आया बाकी लोगों को समझ भी नहीं आया क्या तीन और तो इलेवन कामर्स में कितने बच्चे हैं इसमें एक बार चलिए और किलियर कर रेता हूँ पहला वाला पॉइंट बार बार आएगा आपके लिए रोकड से व्यापार प्रारंब किया अब किसी प्रस्चन में आपको मिल जाएगा रोकड और माल से व्यापार प्रारंब किया यदि व्यापार को प्रारंब करने के लिए रोकड और माल दोनों ला रहा है तो दोनों पुंजी हो जाएगी और रोकड और माल संपत्ती होती है तो संपत्ती साइड में हम रोकड में रोकड लिखेंगे माल में माल लिखेंगे ठीक है फिर माल नगत बेचा बही नगत माल आप कोई सी आपकी वस्तुएदी बेचोगे तो आपके पास से माल जाएगा और आपके पास पैसा आएगा मतलब आपके पास रोकड पंदर हजार उपे की बढ़ गई और आपने माल कितने का बेचा दस हजार का कोई भी व्यापारी अपना माल लागत से अधिकी बेचेगा तो दस हजार की लागत का माल था पंदर हजार में बेचा पाँच हजार उपे का लाव हुआ और लाव होने से पुंजी बढ़ जाती है पुंजी में जोड़ दिया पाँच हजा नया समीकरन हो गया फिर फरनीचर उधार खरीदा आप खरीदने गए आपने फरनीचर खरीद लिया पैसे नहीं दिये बोले मैं बाद में दूँगा इसका मतलब वो छोड़ देगा क्या नहीं आपका लेंदार बढ़ गया फरनीचर का दोनों पक्षों के उपर प्रभाव पढ़ता है दो पक्षों के उपर या तो एक संपत्ति बढ़ जाएगी दुसरी संपत्ति कम हो जाएगी या फिर एक दाई तो बढ़ेगा तो दूसरा संपत्ति बढ़ जाएगी या एक संपत्ति कम होगी दो दाई तो कम हो जाएग मतलब दो पक्षों की उपर कहीं ने कहीं उसका प्रभाव आपको दिखाना पड़ेगा नहीं, तो आपका समी करण मेच नहीं खाएगा, पर इधर भी 2,25,000, तो इधर भी 2,25,000, इधर 10,000 कम किया, 15,000 बढ़ाया, तो फिर इहां 5,000 का अंतर आया, 5,000 कुझी में जोड दिया दो जग़ बराबर, फिर 20,000 का फरनीचर खरीदा, तो इधर भी 20,000 के लेंदार बढ़ गए, मतलब दो नोज आपके बराबर बराबर आना चाहिए, ठीक है, चलिए, एक और question में बताता हूँ, इससे के और आपको बहुत कुछ clear हो जा रहेगा, अब देखी, पहला वाला point तो आपको वही का वही मिलेगा, व्यापार प्रारंब किया, कितने रुपे से व्यापार प्रारंब किया, 3,50,000 रुपे से व्यापार प्रारंब किया, संपत्ती के रूप में रोकड आई, संपत्ती तरब रोकड में लिखेंगे, और दाई तो तरब कहां लिखेंगे, केशे को कोई डाउट नहीं होगा दूसरा है असोक से माल खरीदा अब देखिए यहां पर कुछ चीजे अंडरिस्टूड रहेगी वो आपको खुद समझना पड़ेगा अब यह वाला जो सेंटेंस है इसमें लिखाए असोक से माल खरीदा लेकिन कंफ्यूजन यह आपको रह उधारें की नगत है जब प्रश्ण के अंदर नगत सब्द लिखा हो तो उसे हम नगत मानेंगे और यदि सेंटेंस में नगत सब्द नहीं है और किसी व्यक्ति का नाम है कि असोक से माल खरीदा मतलब नाम आगया इसका मतलब कि यह माल आपने उधार खरीदा है यह लाइन यह लेकिन डाउट यहां है असोक से माल खरीदा नगत सब्द नहीं है और नाम है किसी व्यक्ति का इसका मतलब आपने उधार माल खरीदा है लेके असोक से माल उधार खरीदा है तो माल आया आपने पैसे दिये नहीं, मतलब आपके लेंदार बढ़ गए, तो स्टॉक भी बढ़ गया और लेंदार भी बढ़ गया, एक संपत्ती भी बढ़ गई, एक डाई को भी बढ़ गया, राजेस को उधार माल बेचा, आपने माल बेचा, 30,000 रुपे के लागत का माल आपने 40,000 उधार माल बेचा है, आपके पास स्टॉक तो 30,000 का कम हो गया, लेकिन बेचा कितने में 40,000 में उधार बेचा है, मतलब आपको पैसा नहीं मिला, लेकिन देंदार बढ़ गए, एक संपत्ती की रूप में जो देंदार मैंने बताया था, वो देंदार 40,000 के बढ़ गए, ल रोकड से फरनीचर खरीदा, फरनीचर आया और रोकड गई, एक संपत्ती बढ़ गई और एक संपत्ती कम हो गई, असोग को पूर्ण भुकतान में चुकाए, आपने असोग से माल खरीदा था 50,000 का, और आपने असोग को पूर्ण भुकतान में चुकाए 48,000 रुपे, तो पहल्कुल हो सकता है असोक ने आपको 2000 रुपए का डिस्काउंट दिया और डिस्काउंट होने से आपकी पुझी आपको फायदा हुआ उससे असोक को पुर्णबुक्तार में आपने 48000 रुपए चुकाए तो आपके रोकर जो है वो कम हो गए 48000 रुपए से और आपके जो द 2000 रुपए से कम होंगे तो फिर 2000 रुपए आपका प्रॉफिट हुआ ठीक है फिर किराया चुकाया किराया चुकाने पर रोकर कम हो जाएगी और उदर पुझी भी कम जाएगी जितने भी भुकतान है इसके बारे में आप यह धियान रखना जितने भी आप किराया चुकाओ वेतन चुकाओगे मजदूरी दोगे विजनी का पिल भरोगे उन खर्चों से रोकड कम होती है और पूंजी कम होती है बस इतना ध्यान रखेंगे जितने भी खर्चे एक्सपेंसेज जो आएंगे उससे रोकड कम होगी और पूंजी कम होती है इनमें कोई डाउट नहीं रहेगा चलिए अब हम प्रेस्ण को कर लेते हैं इसको करते जाएंगे तो आपको समझ में आता जाएगा आप लोग भी बनाएए थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा कि आपको भी कॉपी में पुरा उप्यूग करना पड़ेगा कि पोड़ जितना बड़ा है उत्ता तुम्हें उप्यूप करेंगे पर्टिकुलर भी रहेगा संपश्तिया और चाहिक तो रोकर्ड माल, देंदार, लेंदार, फर्निचर, किराया, ठीक है, लेखांकन समीकरण, लेखांकन, समीकरण, विबरण, समीकरण लिखेंगे, संपत्या, बराबर, जाइब, प्लस, फुल, ठीक है, नमबर एक पर लिखेंगे हम, रोकड से व्यापार प्रारम्ब, रोकड से व्यापार प्रारम्ब किया, पुझी, तिन लाग पचास हजार, ठीक है, इधर रोकड तिन लाग पचास हजार, और इधर पुझी, तिन लाग पचास हजार, दूसरे नमबर पर असोक से माल खरीदा पचास हजार रुपय का, उधार माल खरीदा पचास हजार रुपय का, तो माल बढ़ जाएगा, कितने का माल बढ़ गया, पचास हजार रुपय का माल बढ़ गया, लेकिन उधार खरीदा है, तो लेंदार पचास हजार रुपय के बढ़ जाएगा, और कुझी पर उसका कोई प्रभाव नहीं, ठीक है, उधार माल खरीदा है, तो माल तो आया पचास हजार का, लेकिन उधार खरीदा इसका मत्दाब, दाई तो पक्ष में लेंदार पचास हजार रुपय के बढ़ गया, लेने वाले, उससे पचास हजार लेने वाले, क्योंकि आपने खरीदा है माल, अब एक नया समीकरण तयार कर लेंगे हम, क्योंकि हर बार जोड़ना जरूरी है, ने तो आखरी में जोड़ने जाओगे, तो वो सकता है कि गलती हो जाए, नया समीकरण, रोकड़ा भी उसके पास 3,50,000 की है, 50,000 रुपय का माल खरीद लिया, टोटल हो गया 4,00,000, इधर भी 50,000 रुपय के लेंदार है, और 3,50,000 रुपय की क्यापिटल है, इसके पास, ये भी हो गया 4,00, तीसरे नंबर पर, राजेस को उधार माल बेचा, तीसरे पॉइंट है, उधार माल विक्त रहे, 30,000 रुपय की लागत का माल, 40,000 रुपय में बेचा, वह माल कितने का गया, 30,000 का माल गया, तो उसके पास से जो माल है, वह तो कम लागत की आया है, तो 30,000 का माल गया, और बेचा कितने में, 40,000 में, लेकिन 40,000 में नगत में नहीं बेचा, उधार में बेचा, तो देंदार उधार बेचने पर उसको पैसा देने वाले हैं अभी दिये नहीं है और इसलिए उसके देंदार बढ़ गए कितने रुपे के 40,000 रुपे के देंदार बढ़ गए तो यहां तो भैसा आप गडबड हो रही है माल 30,000 का गया और आपको पैसा देने वाले लोग है 40,000 तो 10,000 का तो आपको फाइदा हो रहा है तो 10,000 का फाइदा मतब आपकी पुझी 10,000 रुपैसे बढ़ जाएगी फिर एक नया समीकरण आ रिया फिर एक नया समीकरण बंज जाएगा नया समीकरण 3,50,000 का केस 50,000 के माल में से 30,000 का माल पेच दिया कितने का माल बचा? 20,000 का और अभी पैसा देने वाले लोग कितने हैं? उधार माल कितना बेच कर रखा है? 40,000 के देने वाले लोग हैं लेंदार 50,000 के हैं और पुन्जी है उसके पास 3,60,000 वहीं साब जोड़के देख लो तीन पचास और बीस तीन सत्तर और चालीस चार लाग दस हजार रुपे इधर भी तीन साट और पचास चार लाग दस हजार रुपे अभी तक तो हमसा ही चल रहे हैं चौथे नंबर पर क्या दिया है रोकर से फरनीचर खरीदा दस हजार रुपे का फरनीचर नगत क्रेश दस हजार का फरनीचर नगत खरीदा एक संपत्ती बढ़ गई उसके पास परनीचर नाम की संपत्ती बढ़ गई यह लिखेंगे दस हजार और कैसा खरीदा नगत मतलब उसके पास से पैसा जाएगा दस हजार रुपे के रोकर क्या हजाएगी कम हो जाएगी बाकी माल पे कोई फरक नहीं पड़ा लेंदारों पे कोई फरक नहीं पड़ा और पूंजी पर भी कोई फरक नहीं पड़ा जहां कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा वहां पर हम जीरो जीरो लिखते जाएगे कैस तीञ पचास था, दस अजार का फ़र्नीचर खरीद लिया, तो अब कितना बचा? 3,4,000 रुपे का कैस बचा उसके पास. माल भी सजार का है उसके स्टॉप में. और उसको उधार लोग देने वाले हैं, 40,000 और 10,000 का फ़र्नीचर खरीद लिया. इतना संपत्तिया है ताई तो पक्ष में 50,000 उसको देना है लोगों को और 3,60,000 रुपे की फुन्जी है उसके पास ठीक है? बराबर है निवी इक्वेशन हमारा नया तमी करण अब फिप्त नमबर पे आएंगे असोग को पूर्ण भुपतान में चुका है 48,000 रुपे जहां लिखना पड़ेगा असोग को चुका है कितने चुका है उसने 48,000 रुपे असोग को चुका है मतलब 48,000 रुपे की उसके पास से कैस गया 48,000 रुपे का कैस गया उसके पास भाई साब असोग को देना कितना था आपने उधार माल कितना खरीदा था पचास हजार रुपे का असोग से माल खरीदा था आपको पचास हजार रुपे देना था लेकिन पूर्ण चुकता कर दिया मतलब उसने आपको दो हजार का डिसकाउंट दिया तो क्या आप लेंदारों में से 50,000 माइनस करोगे कि 48,000 माइनस करोगे आप तो 50,000 ले करके गए थे लेकिन सामने वाले ने 50,000 ने लिये और 48,000 लिया 2,000 का आपको डिसकाउंट दे दिया इसका मतलब आपके लेंदार तो 50,000 रुपे से माइनस हो गए थे क्योंकि आप 50,000 देने गए थे सामने वाले ने आपसे 48,000 लिया तो फिर यहां तो आपका समीकरण मेंच ही नहीं हो रहा है आपके लेंदार 50,000 से माइनस हो रहे हैं और आपके पास से रोकर तो 48,000 रुपे ही गई इसका मतलब 2,000 रुपे का आपको कहीं न कहीं गड़बड ह हो रहा है तो दोजार रुपे आपको फायदा हुआ है तो 2000 रुपे से आपकी कैपिटल बढ़ जाएगी बढ़ जाएगी इदर 48 माइनस हुआ और इधर 50 माइनस हुआ था 2000 रुपे प्लस हो रहा है तो यह हो जाएगा 48 ठीक है अब इसको समीकरण बना के देख लेते हैं पहले तो 00 लिखू 0000 ठीक है अब आप लोग इसको जोड़ कर देखिए कि दोनों पक्ष बराबर है क्या नए समीकरण में तीन चालिस में से 48 ठीक हजार गया दो लाग अंख्यानदी हजार दो लाग बानवे हजार दो लाग बानवे हजार फिर 20 हजार 40 हजार और 10 हजार फिर 50 इसे 50 चला गया जीरो और यह हो जाएगा तीन लाग बास अगजार जोड़ यह हो रहा है क्या तीन लाग बानवे हजार 40 भी 60 और सत्तर सत्तर और दो लाग बानवे हजार कितना हो रहा है जोड़ यह 25,21 और सत्तर हजार और सत्तर हजार कितना हो रहा है बताये इसको जोड़ोगे तो कितना हो रहा है 3,62,000 हो रहा है तो फिर आगे बढ़े बताईए बताईए 2,92,20,40,10,000 इसको जोड़ेंगे तो 3,62,000 हो रहा है जो भी बच्चे जुड़े हैं जवाब दो चलिए फीक है यह ना यह हमारा बन गया नया समीकरण अब नेक्स्ट है हमारा किराया चुकाया तीन हजार जिक्स नमबर पे किराया चुकाया तीन हजार मैंने बताया जो भी खर्चे हैं उनसे रोकड कम हो जाएगी और आपकी पुझी भी कम हो जाएगी तो फीक है बस बाकी जगह सब जगह जीरो जीरो कर दो यहां भी जीरो यहां भी जीरो यहां पर भी जीरो टीक है अब बराबर कर दो करिए बराबर करिए दो बानवे में से तीन गया दो लाग निभ्यासी हजार प्लस बीस हजार प्लस चालीस हजार प्लस दस हजार जीरो और तीन दाग उनसाठ हजार इदर तीन उनसाठ है इदर का तीन उनसाठ आ रहा है क्या जोड़िये तो निभ्यासी बीस चालीस और दस तीन लाग उनसाठ हजार आना चाहिए यह हमारा हो जाएगा पराबर इदर तो है इदर तो जोड़ने की जरूत ने इदर का तीन उनसाठ आ रहा है क्या जोड़ के बताईए सबज में आया हो तो लिए और नहीं सबज बह आया हो तो कौना सा प्वाइंट निया वो बताईए एक नमबर दो नमबर तीन नमबर चार नमबर पांच नमबर यह छे नमबर तो यह आपको ज्यादा से ज्यादा का प्राब्लोम हो सकती कि असोक को चुका ए heavy 48 जार ओके, वेरे गुड, फरनीचर आपने नगत खरीदा, आप खुद व्यापारी हो, आपके व्यापार में आप फरनीचर खरीदोगे व्यापार के लिए, यहाँ पर आपका सवाल सही है, किसर हम किराया चुका रहे हैं, तो रोकड कम हो रही है और पुझी कम हो रही है, तो फरनीचर खरीदने पर रोकड कम और पुझी पर क्यों नहीं प्रभाव पड़ रहा है, पर दो पक्षों के उपर प्रभाव पड़ता है, पर खर्चे हमेशा हमारी पुझी कम करते हैं, जो भी खर्चे होते हैं, वो यहाँ पर किराय आपका कैस तो कम हो गया आपि यहाँ ञुसे किराय के 3,000 रुपए से आपके जो सीदी सीदी कम हो जो फिनधी को सिधा सिधा कम कर रहें ठीके बहुती अच्छा एंट्रेस्टिंग कोस्चन था समझने लायक था चलिए अगला कोस्चन देखते हूं ग्यारा नंबर वला कोस्चन लिखांकन समीकरण का उप्योग का निम्न व्योहरों का संपत्ति पुजी दाई तुपत की स्प्रभाव पड़ेगा और चिठ्ठा भी दर्साइगे अब यह आ रहा है समारेजन से रेलेटेड अदत्त पुर्वदत उपारजीत और अनुपारजीत से रेलेटेड कोस्चन ही है इसको भी हम समझ लेते हैं देखिए रोकड से व्यापार प्रारंब किया इसमें आपको कोई समस्या नहीं आएगी किराया प्राप्त किया किराया प्राप्त करेंगे जैसे आपने आप किराया चुकाते हैं तो आपकी रोकड कम होती है और उदर पुंजी कम होती है ठीक इसके अपोजिट आप जब कि किराया चुकाते हो तो रोकड कम कर दो पुझी कम कर दो और आपको किराया प्राप्त हो रहा है तो रोकड भी बढ़ जाएगी और पुझी भी बढ़ जाएगी ठीक उसके उल्टा उपारजित ब्याज उपारजित ब्याज का मतलब होता है आपने ब्याज कमा लिया है लेकिन अभी आपको मिला नहीं है और ऐसा ब्याज जो आपको मिलने वाला है मिला नहीं है लेकिन मिलने वाला है वो आपकी संपत्ती होती है मैंने आपको धरन दिया था कि उपारजित मजदूरी आपने कई काम किया और आपको अभी मजदूरी मिलने वाली है आप उसको संपत्ती मानोगे कि नहीं मानोगे कि आपकी संपत्ती है मिलने वाली है भै अभी किसान के खेत में खसल है वो अनुमान लगाता है प्याज लगे हैं तो वो अनुमान लगाता है कि मेरे इतने रुपए के प्याज निकलेंगे या मेरे इतने रुपए के अर्वी निकलेगी या मेरे इतने रुपए के स्वयाविन निकलेगी या कपास निकलेगा वो अनुमान लगाता है कि मैंने जो महनत करी है और उस महनत का प्रतिफल इतना मिलेगा मतलब उसकी संपत्ती इतनी आएगी इसी उपारजित ब्याज मतलब इतना मिलने वाला है तो वो उसकी संपत्ती हुई तो हम संपत्ती साइड में लिखेंगे उपारजित ब्याज 500 और अभी चुकी मिला नहीं है इसलिए कैस में नहीं लिखेंगे वे संपत्ति पक्ष में यदी 500 हमने लिख दिया उपार्जित प्याज की रुपे तो दाईत पक्ष में हमारी पुंजी 500 रुपे से बढ़ जाएगी जब भी समायजन की इंट्री होगी मतलब अधत पुरुवदत उपार्जित अनुपार्जित की तो उसका प्रभाव पुंजी पर पड़ेगा तो समपत्ति पक्ष में हमने उपार्जित प्याज 500 रुपे एक समपत्ति जोड़ दी और उदर पुंजी 500 रुपे से बढ़ जाएगी कमिशन अगरीम प्राप्त हुआ आपको एडवांस में किसी ने कमिशन दे दिया किसी काम को करने के लिए कि मेरा ये काम आप कर देना मैं आपको एडवांस में कमिशन दे रहा हूँ तो आपको एडवांस में कमिशन मिल गया एक हजार पही एक हजार एडवांस में दे दिया मतलब आपके पास कैस तो आ गया कैस आ गया नगत तो आपका कैस तो एक हजार रुपे से बढ़ गया लेकिन एडवांस में मिला हुआ पैसा आपकी संपत्ती नहीं है वो कल पलट के आ गया कि भहिया मेरा एडवांस वापिस कर दो तो इसका मतलब वो एडवांस में मिलावा पैसा आपका पैसा नहीं है वो आपके लिए दाईत्व है और इसलिए अगरीम प्राप्त कमिशन मतलब एडवांस में प्राप्त कमिशन आपके लिए दाईत्व है और दाईत्व पक्षमें हम एक दाईत्व के रूप में लिखेंगे अग्रीम कमिशन लेकिन कैस तो बढ़ जाएगा कैस बढ़ेगा एक हजार से और दाई तो एक बढ़ जाएगा हमारा की भीए यह अग्रीम प्राप्त हुआ है वो सामने वाला कभी भी ले सकता है ठीक है तो यह चार को हमें समीकरण में दिखाना है चलिए बना लेते हम इसका समीकरण थोटा सा समीकरण बनेगा चलिए इसको हम यह रहने देते हैं को साइड में कर दें जब करेगा यह बनाओ छोटा सा समीकरण बनेगा खोटा सा या बड़ा बनाना तो पड़ेगा ठीक है चार समायजन है वीबरन लेकांकन यमीकरण वीबरन तंपती बराबर नमबर वन रोकर से व्यापार प्रारंब किया ठीक है रोकड कितने की है साथ हजार की है 60,000 की रोकड है और उसकी फुझी हो जाएगी अचीह किनाय की किराया प्राप्त किया तो हजार रुपे का किराया प्राप्त किया मतनब आपके लिए कैस दो हजार रुपे से बढ़ गया और दो हजार रुपे से आप भी पुंजी भी बढ़ जाए गया ठीक है नाया समीकरण बना लो नाया समीकरण क्या होगा 62,000 का कैस हो गया और 62,000 रुपे की पुंजी ठीक है आगे बढ़े तो हूं कि तीसरे नंबर पर क्या दिया है उपारजित ब्याज 500 रुपे अब यह उपारजित ब्याज अभी मैंने आपको बताया था यह हमारी संपत्ति हुपी है तो इसे हम लिखेंगे संपत्ति पक्ष में 500 रुपे की और इससे हमारी पुंजी बढ़ जाएगी 500 रुपे से हमारी पुंजी बढ़ जाएगी 62,000 प्लस 500 और इधर भी हो जाएगा 62,500 बराबर चल रहा है अभी नया समीकरण बन के हमारा पूर नंबर बे दिया है अग्रीम कमिशन प्राप्त हुआ 1000 कमिशन अग्रीम प्राप्त एडवांस में मिला है तो कैस्ट तो मिली गई अपको यदि आपको एडवांस में मिला है मत्दब आपको कैस 1000 रुपए आपका बढ़ गया लेकिन दाई तो पक्ष में आपके लिए एक दाई तो बढ़ गया क्यूंकि कमिशन आपके लिए एक दाई तो होता है एडवांस में मिला हुआ कमिशन और इसलिए 1000 रुपए का दाई तो आपके लिए बढ़ गया पुझी पर खोई प्रभवन ही पड़ेगा एक हजार से कैस तो बढ़ा लेकिन वो दाई तो भी बढ़ा दिया उसने 65 और 63 और यह 500 और यह 1000 और 62,500 बराबर 63,500 इधर भी और 62 और 63,500 इधर और 63,500 इधर ठीक है उपारजीत और अनुपारजीत आप लिख लिजिए उपारजीत और अनुपारजीत इसको एडवांस में मिले हुए को अनुपारजीत बोलते हैं एक दिखिए उपारजित आय इसमें लिखिए उपारजित आय को संपत्ति पक्ष में एक संपत्ति के रूप में जोड़ कर लिखा जाता है उपारजित आय को संपत्ति पक्ष में एक संपत्ति के रूप में जोड़ कर लिखा जाता है यहां एक संपत्ति के रूप में लिखा उपारजित जो भी होगा, उपारजित किराया होगा, उपारजित ब्याज होगा, उपारजित जो भी होगा, वह हम लिखेंगे, यहां ब्याज था तो यहां ब्याज लिखा, उपारजित आय, हेडिक लिखना उपारजित आय, उसमें लिखो उपारजित आय को संपत्ति पक्ष में एक संपत्ति के रूप में जोड़ कर लिखा जाता है और दाई तो पक्ष में पूझी में जोड़ा जाता है और दाई तो पक्ष में पूझी में जोड़ा जाता है क्योंकि यह भूल जाओगे और बार बार जब भी उपारजित आएगा ताप बोलोगी कि कहा वीडियो खोल कर देखोगे इसलिए लिखलो कॉपी में उपारजित आएको संपत्ति पक्ष में एक संपत्ति की रूप में जोड कर लिखा जाता है और दाईत उपक्ष में उजी में जोडा जाता है दूसरा अनुपारजित आए अनुपारजित आए को संपत्ति पक्ष में रूप कर में जोडा जाता है अनुपारजित आए को संपत्ति पक्ष में यह हमारा संपत्ति पक्ष है उसमें रोगण में जोडा जाता है और दाईत उपक्ष में एक दाईतो के रूप में जोड कर लिखा जाता है अनुपारजित आए को संपत्ति पक्ष में रोगण में जोडा जाता है और दाईतो पक्ष में एक दाईतो के रूप में जोड कर लिखाया जाता है क्लियर ये उपारजित और अनुपारजित उपारजित तो उसमें लिखा मिलेगा लेकिन इसको अग्रिम कमिसन जो आपको एडवांस प्राप्त होता है उसे अनुपारजित कहा जाता है ये लिख लो अनुपार्जित का मत्त होता है जो आपको एडवांस में प्राप्त होता है आपको एडवांस में कमिशन मिल गया एडवांस में किराया मिल गया तो वो एडवांस में मिली वी चीज अनुपार्जित कहलाती है तो उसको रोकड में जोड़ जाती है और दाइतों में एक दाइ तो तो रूप में लिखा जाता है क्लियर ये क्लियर हो गया आप लोगों को ये दोनों पॉइंट बहुत इंपोर्डेंट बताए क्योंकि अभी प्रस्ण में परिक्षाओं में आता ही है उपार्जित अनुपार्जित के बारे में बोलिए परिक्षाओं में आज़े आगया हो तो पूछ लिजी फिर आम आज की क्लास को मंगल करें बताए जितने भी बच्चे हैं वो बताए आपको समझ में आगया हो तो पूछे कि क्या समझ में ने आया है एक बच्चे ने अभी तक बोला आनकित ने और बताए ठीक है कम्प्लीट करते हैं आज की क्लास फिर हम मिलेंगे कल ठीक ओके थेंक्यू पाई बताए आनकित मिलेंगे क्या प्रैब ओक बच्चे है और भी तक दिया है अज़ एक बशद्चे आप के बच्चे हैं